हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही अच्छे टॉपिक की जानकारी दे रही हूँ। ये टॉपिक है पर्यावरण की गुणवत्ता और आर्थिक विकास, जिसके लिए आप बहुत सारे स्टूडेंट ने रिक्वेस्ट किया है। तो पर्यावरण की गुणवत्ता और आर्थिक विकास से संबंधित कौन सा मॉडल हम पढ़ते हैं? ये मॉडल है कुजनेट्स का मॉडल। बहुत से स्टूडेंट के सिलेबस में ये नहीं है, लेकिन इसको जानना ज़रूरी है। आप लोगों के सिलेबस में पर्यावरण अगर पढ़ना है तो पर्यावरण संबंधी ये मॉडल भी जानना ज़रूरी है। तो देखो, पर्यावरण की गुणवत्ता और आर्थिक विकास, इसके संबंध में कुजनेट्स का जो मॉडल आया, उन्होंने बताया कि पर्यावरण की गुणवत्ता पर शुरुआत में लोगों का ध्यान नहीं रहता है, है ना। और शुरुआत में ध्यान नहीं रहने के कारण लोग केवल अपने इनकम को बढ़ाने की कोशिश में लगे रहते हैं, प्रोडक्शन को बढ़ाने की कोशिश में लगे रहते हैं, जिसके कारण पर्यावरण का निम्नीकरण, मतलब पर्यावरण का ह्रास होता रहता है, जिसके कारण उनका कर्व जो है इन्वर्टेड यू शेप का बना कि शुरुआत में पर्यावरण का जो ह्रास है वो लगातार बढ़ता रहता है, लेकिन जब लोगों की इनकम बढ़ जाती है, लोगों ने इनकम भी बढ़ गई, प्रोडक्शन लेवल भी बढ़ गया, फिर लोग क्या करते हैं, पर्यावरण पर ध्यान देना शुरू करते हैं। तो ये जो डिस्कशन है स्टूडेंट, ये ग्रॉसमैन एवं क्रूगर, उन्होंने 1991 में अपनी पुस्तक प्रकाशित की थी और उन्होंने कहा था कि लोगों की आय और पर्यावरण के बीच में संबंध होता है। उन्होंने पर्यावरण की गुणवत्ता की बात नहीं की, उनका कहना था कि लोगों की जो इनकम है और पर्यावरण दोनों में संबंध होता है। तो इसके लिए ग्रॉसमैन एवं क्रूगर का नाम आप जान सकते हो। आय पर्यावरण संबंध करके उन्होंने अपना बुक पब्लिश किया था। लेकिन आय पर्यावरण संबंध पर अपना जो ग्राफ दिया है उसको हम पर्यावरण कुजनेट्स वक्र कहते हैं। ठीक है, कुजनेट्स ने अपने वक्र को इन्वर्टेड शेप दिया, इन्वर्टेड यू शेप दिया। तो इस विलोम यू संबंध को पर्यावरण कुजनेट्स वक्र कहा जाता है, जिसमें उन्होंने कहा कि जब विकास शुरू हो रहा होता है तो पर्यावरण संबंधी जागरूकता लोगों में नहीं होती। ठीक है, लोग शुरुआत में जब काम कर रहे होते हैं, शुरुआत में आर्थिक विकास कर रहे होते हैं, तो उनमें पर्यावरण की जागरूकता बिल्कुल भी नहीं होती, उनका पूरा ध्यान अपनी इनकम को बढ़ाने पर होता है। तो उन्होंने अपने कर्व में सबसे पहले ये दिखाया है कि जैसे जैसे इनकम बढ़ रही होती है वैसे वैसे पर्यावरण का ह्रास भी बढ़ रहा होता है। लेकिन कुछ समय के बाद लोग जो है दबाव डालते हैं कि भाई पर्यावरण का संरक्षण भी जरूरी है। तो किस तरीके से संरक्षण की बात कही जाती है, वैसे उत्पा-, वैसा उत्पादन किया जाए जिसमें नेचुरल रिसोर्सेज का कम यूटिलाइजेशन है, है ना, क्योंकि नेचुरल रिसोर्सेज हमारे पास सीमित हैं। पर्यावरण के विनियमन संबंधी नियमों को सख्ती से लागू किया जाता है। रूल्स एंड रेगुलेशंस जो है, जो अभी हम लोग पढ़ते हैं पर्यावरण के रूल्स एंड रेगुलेशन <clears throat> है ना, तो उन सभी को सख्ती से लागू किया जाता है। एरो ने अपनी एक पुस्तक 1995 में लिखी थी, उनमें उन्होंने लिखा था कि कृषि अर्थव्यवस्था के एक प्रदूषणकारी अर्थव्यवस्था और अंत में एक स्वच्छ सेवा अर्थव्यवस्था में विकसित होने की ये पूरी प्रक्रिया है। उनका कहना था कि पहले एग्रीकल्चर इकोनॉमी से स्टार्ट होता है, फिर इंडस्ट्रियल और तब सर्विस सेक्टर। लेकिन अगर पर्यावरण साथ नहीं दे तो ना तो हम एग्रीकल्चर की सोच सकते हैं, ना तो इंडस्ट्री की सोच सकते हैं, ना तो हम सर्विस सेक्टर की सोच सकते हैं। प्राइमरी सेक्टर अगर डेवलप नहीं होगा, प्राइमरी सेक्टर ज़्यादा ग्रीनरी से रिलेटेड है, पर्यावरण के संरक्षण में उनका भी बहुत ज़्यादा योगदान है, तो अगर वो संरक्षित नहीं होगा तो फिर द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र कैसे विकसित होगा। तो ये एरो ने अपनी पुस्तक 1995 में लिखी थी। तो ये जो कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया ये कुजनेट्स ने दिया था कि लोगों के आय और पर्यावरण में संबंध होता है। शुरुआत में लोग केवल अपनी आय को बढ़ाने पर ध्यान देते हैं, पर्यावरण पर ध्यान नहीं देते, जिसके कारण पर्यावरण का लगातार ह्रास होता रहता है। लेकिन कुछ समय के बाद लोग नियम बनाने लगते हैं और ऐसा उत्पादन करते हैं जिसमें पर्यावरण का कम ह्रास हो, तो लोग धीरे-धीरे आय स्तर बढ़ने के बाद ऐसा करते हैं, शुरुआत में नहीं करते। इसलिए उनका जो वक्र है वो इन्वर्टेड यू शेप का बनता है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगी और ऐसे ही कुछ छोटे-छोटे टॉपिक्स और भी आपने भेजे हैं तो मैं उस पर भी रिलेटेड आपको वीडियो बना करके भेजूंगी। आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं स्टूडेंट। आप सभी के घर में पूजा चल रही होगी, मेरे भी घर में चल रही है, तो ऐसे छोटे-छोटे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए अपलोड ज़रूर करूंगी। Thank you so much, bye bye, have a nice day.